सही दिशा में किया गया हर एक प्रयास एक दिन सफलता के द्वार खोल ही देता है। जी हाँ, ये लाइंस आपने कहीं जरूर सुनी होंगी, लेकिन किससे? ये लाइंस कही हैं इंडिया के मोस्ट फेमस क्वांट के टीचर अभिनय शर्मा सर ने। और अभिनय शर्मा सर अब आ रहे हैं testbook supercoaching पर। यूट्यूब की दुनिया के most famous channel Abhinay math के फाउंडर अभिनय शर्मा सर अब SSC के क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का फुल कोर्स आपको पढ़ाएंगे SSC Supercoaching पर। तो देर किस बात की, अभी जाइए और अपने SSC के एग्जाम को क्रैक करने का सपना पूरा कीजिए।
Hi guys, good evening everyone. कैसे हैं आप लोग? Good evening people, welcome back to Testbook Super Coaching. This is Ananya Singh, your English mentor. स्वागत है आप सभी का testbook supercoaching के ऊपर। एंड जितने लोग यहाँ पर हैं, सबसे पहले मुझे बता दीजिए मेरी ऑडियो वीडियो ठीक है कि नहीं? Am I properly audible and visible to everyone? जय हिंद। फटाफट से बता दीजिए testbook पे कब से क्लासेस स्टार्ट होंगी। समझ लीजिए कि बस आपकी लाइव क्लासेस स्टार्ट होने ही वाली है। जल्दी जल्दी से मुझे बता दीजिए ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं। कम ऑन पीपल, फास्ट। सब बढ़िया, झकास। चलिए यार, हम कहीं भी हों, हम खुद सोचते हैं कि यार आपकी क्लास के टाइम, आपकी क्लास से पहले हम ऑटोमेटिकली पहुंच जाते हैं। हम कहीं भी हों, आप लोग को तो पता ही होगा, आप लोग मेरे इंस्टाग्राम पे ऑलरेडी एडेड हो बहुत से लोग, तो आपको पता है कि हम कहाँ थे। बस भागते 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 आपके सामने, समझ लीजिए कहीं भी मैं दुनिया में हूँ, दस बजते आपके सामने मैं आ जाती हूँ। I don't know how. ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करें आज की क्लास। चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। बस एक बार मैं सेशन को शेयर कर दूं, है ना, सेशन को शेयर कर दूं, आप भी कर दो यार, है ना, जिससे कि मैक्सिमम लोग तक ये सेशन पहुंच पाए। बस एक सेकंड का टाइम देना। Come on people, fast share कर दीजिए सारे लोग। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। ये जो आपका सेशन है मैं लेकर आई हूं, it's a rule based session. 120 rules यहाँ पे हम पूरे कवर अप करने वाले हैं। मैंने सोचा कि देखो यार, हमने मॉक टेस्ट सॉल्व किए हैं हमने सीजीएल के टाइम पे, अब यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं सीएचएसएल की। तो सीएचएसएल की प्रिपरेशन की बात करें तो हमारे लिए सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो होता है सब्जेक्ट का बेस। जब तक सब्जेक्ट का बेस नहीं हमारा मजबूत है, जब तक हमारे घर की नींव नहीं मजबूत है, घर कितना आलीशान बना लो, कितना खूबसूरत महल बना लो, वो ढह जाएगा। थोड़ा सा भूकंप का झटका आया नहीं कि महल गया। इसलिए हमको नींव, हमको अपना बेस फाउंडेशन बहुत मजबूत करना है अगर एग्जाम क्लियर करना है तो। ठीक है, बस उसी लिए आपका ये वाला सेशन यहाँ पे लाया गया है।
ठीक है, यस yes, तो जितने लोग यहाँ पे पहली बार आए हो, ये है मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम, इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। ananya maam अंडरस्कोर testbook, यहाँ पे मिल जाएंगे आपको मेरी सारी की सारी PDFs. जितने भी मेरे सेशन होते हैं सबकी PDFs आपको मेरे टेलीग्राम के ऊपर मिलने वाली हैं। कोई डाउट इसमें? ठीक। अब दूसरी काम की बात यह है कि ये है हमारे चैंपियन जिन्होंने testbook का नाम रोशन किया है, अपनी फैमिली और अपना नाम रोशन किया है इंडिया के अंदर टॉप करके, मतलब इंडिया के अंदर अंडर हंड्रेड रैंक लाके। तो अगर आपको भी इनके जैसा बनना है तो आप भी testbook supercoaching ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आपको सिंपली लिंक पे जाना है और एक कोड यूज करना है। ठीक है, CHSL के लिए आपका कंप्लीट बैच हम ले आए हैं, वो भी इतना अफोर्डेबल कि हर एक स्टूडेंट इसको अफोर्ड कर सकता है CHSL के बैच को। ठीक है, CHSL का बैच 299 का मिल रहा है, इसकी जो कीमत है, इसकी जो वैल्यू है वो है 2499, लेकिन ये बैच आपको मिल रहा है 299 का, जिसके अंदर आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, आपको नोट्स मिलेंगे और आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, testbook पास फ्री मिलेगा। अब कोड जो आपको यूज करना है वो है मेरा नाम Ananya, A N A N Y A. ठीक है, दैट्स माय कोड जो आपको यूज करना है इसमें, जिस पे आपको डिस्काउंट मिलेगा, और ये बैच हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ 269 रुपीज का। बिलीव नहीं हो रहा है कि 269 में बैच मिल सकता है, हमको भी नहीं हुआ था जब हमने इसके बारे में सुना था, बट दैट्स द ट्रुथ, ये सच है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, इस बैच को ले जरूर लीजिएगा। ठीक है, चलिए, अरे ऐसे कैसे मेरे हेयर पे कमेंट आएगा, हमको एक सेकंड का आप लोग टाइम दो, आपको क्वेश्चन देते ही अपने बाल हम बांध लेंगे, डोंट वरी। चलिए, पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पे, फटाफट से इसका आंसर दीजिए जल्दी जल्दी से, यार हम लेट नहीं कर सकते थे ना, बस आंसर देना शुरू करिए आप लोग फटाफट से, जल्दी जल्दी से, कम ऑन पीपल, आंसर दीजिए सारे लोग। चलिए, आप लोग क्या हम ही नहीं झेल पाएंगे, इनको पढ़ा ही नहीं पाएंगे वैसे। आंसर बताइए। कुछ लोग कह रहे हैं वुड होगा, कुछ लोग कह रहे हैं वांट होगा। चलिए देखते हैं क्या होता है आंसर, झट से देखो और बताओ सब लोग। देखा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे, I wanted to know more about you but your father will not allow me. अच्छा अच्छा, मैं तुम्हारे बारे में और जानना चाहता था लेकिन आपके पिताजी ने अलाउ नहीं किया। देखते हैं कौन सा इसमें लगता है, ध्यान से सुनना। I wanted to know more about you, कौन सा टेंस है बेटा? इंग्लिश में समझ लो पहली ही जो सबसे इंपॉर्टेंट लॉ होता है, जो रूल होता है, that is law of parallelism.
Law of parallelism. Law of parallelism के अंदर अगर कोई स्टेटमेंट है आपका नॉर्मल सा कंडीशनल स्टेटमेंट नहीं है, नॉर्मल सा स्टेटमेंट है जो पास्ट टेंस में है या किसी भी टेंस में है, तो वो यूनिफॉर्मिटी उसको मेंटेन रखनी होती है, मतलब that statement has to be in the same tense. ठीक है, अगर ये पास्ट में है तो पूरा पास्ट में होना चाहिए। I wanted to know more about you but your father will not allow me, would not, past tense चलेगा ना boss, would not allow me. मुझे बताओ ये चीज समझ में किसको किसको आ गई? ये चीज समझ में आई कि नहीं? सब लोग बता दीजिए। Is it clear people? ठीक है, चले आगे, let's go. The next question is आप अब मुझे बताना कोई ऐसा रूल english grammar का रहेगा नहीं, क्योंकि इन 120 रूल में पूरी की पूरी grammar सिमटी हुई है। क्वेश्चन इस 120 रूल से बाहर नहीं आता। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखो और आंसर बताओ हमें। क्वेश्चन कहता है they have been trying, they have been trying to convince him for months but they have still no succeed, they still have no succeed. Answer बताइए जरा जल्दी से। कह रहे हैं सक्सीड होना चाहिए। अच्छा भाई, नो सक्सेस होना चाहिए। क्या हो गया है ये आप लोगों को? सबसे पहले तो यार जाके सारे के सारे जरा एक बार सेशन को लाइक करके आओ फटाफट से। ये हमको बड़ा सन्नाटा सा, बड़ा शांति सी लग रही है सेशन में। बस इतनी ही एनर्जी है आप लोगों के अंदर। हाँ मैम भागी भागी कहीं से भी चली आती हैं आपके लिए और आप बस इतने एनर्जेटिक हो। चलिए देखिए जरा ध्यान से सुनना। They have been trying to convince him for months but they have still no succeed. इसका क्या मतलब हुआ? लेकिन वो अभी भी सक्सीड नहीं हुए हैं, लेकिन वो अभी भी सक्सीड नहीं हुए हैं। Still not succeeded, they have still not succeeded. मेरे भाई क्या कर रहे हो? नॉट सक्सीडेड। ये बात समझ में आई कि नहीं? गॉट इट और नॉट? ठीक है, नॉट सक्सीडेड होगा, एब्सोल्युटली राइट। इसमें किसी को दिक्कत? चलें आगे। हाँ जी, अगला सवाल है आपके सामने, आंसर बताइए जरा। क्वेश्चन कहता है he didn't eat the sweet because it tasted sourly. ये रूल इतना बेहतरीन है, तो क्या है? हैव लगा है ना निधि, कहां से पास्ट हो गया? जब वहां पे हैव लगा हुआ था तो क्या हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं लगती है? हाँ, हैव के साथ सक्सीड नहीं तो क्या लगाओगे बताइए हमको।
जितने भी ऐसे आपको वर्ब्स मिले जो आपके सेंस ऑर्गन से रिलेटेड हों, वो सारे वर्ब्स जो आपके सेंस ऑर्गन से रिलेटेड होते हैं, hear, taste, see, smell, feel, सारे वर्ब्स जो सेंस ऑर्गन से रिलेटेड हैं उनको कभी भी एडवर्ब मॉडिफाई नहीं करता, उसको हमेशा एक एडजेक्टिव मॉडिफाई करता है, एडजेक्टिव मॉडिफाई करता है। Tasted sourly, sourly is wrong, क्या होना चाहिए? टेस्टेड सार, क्योंकि सारली तो एक एडजेक्टिव हो गया, सॉरी एडवर्ब हो गया, हमको एडजेक्टिव चाहिए था क्योंकि टेस्ट टंग से रिलेटेड है और टंग हमारा एक सेंस ऑर्गन है। ये बात किसको किसको समझ में आई बताइए जरा, ठीक है? हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल पटवारी के लिए कर सकते हो आप मेरी क्लास, ठीक है। चलो भाई अगला सवाल देख लो। कहता है question, he visited Bilaspur on 22nd October, was he? He visited Bilaspur on 22nd October, was he? देखें और बताएं जरा। गॉड ब्लेस यू अभिषेक, जल्दी से देखो और बताओ। हम्म, वेरी गुड, वेरी गुड, क्या बात है। अब देखना बिल्कुल ध्यान से सारे लोग। क्वेश्चन कहता है he visited Bilaspur on 22nd October, was he? क्या होना चाहिए? डिडंट ही। एग्जैक्टली। जब तक यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब ना लगे आप डू या डिड के फॉर्म में लगाते हो क्वेश्चन टैग। हेल्पिंग वर्ब तो नहीं लगा है, वॉज तो लगा नहीं है वहां पे, या वॉजंट तो नहीं लगा है, तो यहाँ पे अब क्योंकि पास्ट टेंस है और पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो हो जाएगा डिडंट ही। क्या हो जाएगा? डिडंट ही। पॉजिटिव स्टेटमेंट था, नेगेटिव क्वेश्चन टैग होना चाहिए, टेंस सेम लगना चाहिए। ये दोनों रूल्स कल मैंने आपको लिखवाए हैं क्वेश्चन टैग के, याद करो सारे के सारे। लिखवाया है कल ये रूल की नहीं? Two rules of question tags. पहला रूल टेंस सेम होता है, दूसरा rule negative statement positive question tag, positive statement negative question tag. Done. चलिए बताना जरा, she gave me a book yesterday and the same was written by one of the best selling author. देखें जरा, कोई टेंशन नहीं है। हम कह रहे हैं ना, हम जब आपको रूल्स पढ़ाते हैं तो ऐसे थोड़ी ना रूल्स पढ़ाएंगे कि जो पढ़ाते जा रहे हैं पीछे का गायब होता जा रहा है। हम आपको साथ साथ में रिवाइज भी करवाते चल रहे हैं। क्यों परेशान हो रहे हो? हम कुछ भी गायब नहीं होने देंगे।
एक बहुत कॉमन रूल है ये, इंग्लिश का बहुत कॉमन रूल इसको माना जाता है, स्पेशली SSC एस्पिरेंट्स के लिए। सो नाइस रूल पे क्वेश्चन बहुत बनते हैं। ये जो वन ऑफ है ना यार, वन ऑफ के बाद लगने वाली नाउन हमेशा प्लूरल होती है और वर्ब हमेशा सिंगुलर। ये होता है वन ऑफ का रूल। तो she gave me a book yesterday and the same was written by one of the best selling authors. क्या लिखा है? One of the best selling, ये नाउन होना चाहिए, it should be authors, authors. ये बात समझ में आई सबको? डन। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लेट्स सी। अगला सवाल देखो भाई क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है the recruiters were pleased to John's domain knowledge and personality. देखें भाई, अब बताइए जरा इसका आंसर। हम्म, प्लीज्ड एट, गलती तो पकड़ ली है, लेकिन क्या गलती सही पकड़ पाए हो? कुछ लोगों ने पकड़ ली है सही गलती, तो उन लोगों के लिए मैं क्लैप यहाँ पे कर रही हूं जिन्होंने आंसर विद बताया है। वेरी गुड। हमारे पास फिक्स प्रेपोजिशन होता है। फिक्स प्रेपोजिशन समझ लो, जो समझ लो मैं जितने लिखवाऊं समझ लो उतने रूल्स हैं। फिक्स प्रेपोजिशन कभी भी लिख के रट के याद नहीं होंगे, ये हमेशा प्रैक्टिस से आपको याद होंगे, ठीक है। और प्लीज, क्योंकि जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी ना तो आपको किसी स्पेसिफिक वर्ड के बाद वही प्रेपोजिशन सुनने में अच्छा लगने लगेगा, ठीक है। प्लीज के साथ हमेशा विद होता है। प्लीज्ड विद समथिंग, किसी चीज से इंप्रेस होना, खुश होना means you are pleased with that thing, ठीक है। The recruiters were pleased with John's domain, with John's domain knowledge and personality. Done. हाँ जी, नेक्स्ट देखिए जरा। Until I was still a little weak, I decided to walk home from the metro station. जरा बताएंगे आंसर? हम्म, कौन दे पाएगा सही जवाब हमको इस पे? बताओ भाई। हम्म, Until I was still a little weak, I decided to walk home from the metro station. क्या लग रहा है आंसर? चलो इसका मीनिंग आपको अगर समझ में आ गया, मतलब पूरा आपके लिए बहुत इजी है, बस आपको मीनिंग समझ में आना चाहिए, ध्यान से देखो। हम्म, चलो अब देखना बिल्कुल ध्यान से। Until I was still a little weak, हालांकि मैं थोड़ा सा वीक था फिर भी मैंने मेट्रो स्टेशन से घर आया। मैं फिर भी मेट्रो मेट्रो से मैं फिर भी मैंने क्या किया, वॉक किया मेट्रो स्टेशन से। मैं थोड़ा वीक फील कर रहा था। अब यहाँ पे फिर भी वाला सेंस आ रहा है, है ना, फिर भी वाला। So I was still a little weak, हालांकि मैं अभी भी थोड़ा कमजोर था, हालांकि मैं अभी भी थोड़ा कमजोर था, मैंने डिसाइड किया कि मैं घर मेट्रो स्टेशन से वॉक करके चलूंगा। बताइए समझ में आया कि नहीं? ये अब जो आपके कंजंक्शंस मान लीजिए, कंजंक्शन कह लीजिए इसको यहाँ पे, ऑल्दो यहाँ पे कंजंक्शन का काम कर रहा है। जब आप दो स्टेटमेंट्स को जोड़ते हो तो कंजंक्शन कौन सा लगेगा वो हमेशा सेंस ऑफ द स्टेटमेंट पे डिपेंड करता है। ये पहले से मैं उसका हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बता सकती हूँ। सेंस क्या निकल रहा है, हालांकि निकल रहा है तो ऑल्दो या फिर दो, अगर जब तक का सेंस निकल रहा है तो अंटिल लगाइए, अनलेस लगाइए। ये बात समझ में आई? ठीक है, चलिए दो भी आप लगा सकते थे, बिल्कुल लगा सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं थी अगर दो लगाते। दो और ऑल दो वैसे इंटरचेंजेबल होते हैं in most of the cases. ठीक है, चलो नेक्स्ट देखें, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन कहता है economics have been have always been my favourite subject since class ninth in school. जल्दी से आप मुझे बताइए गलती का मतलब स्टेटमेंट सही कौन सा है, स्टेटमेंट सही कौन सा है आपको ये बताना है। इकोनॉमिक्स एक सब्जेक्ट है और कोई सेकेंडरी मीनिंग भी नहीं आ रहा है। इकोनॉमिक्स सीधे साधे अपने प्राइमरी मीनिंग में यहाँ पर आ रहा है, यूज हो रहा है, and that is why economics के साथ सिंगुलर वर्ब लगेगा। ये प्लूरल, ये प्लूरल, ये प्लूरल, ये प्लूरल, आंसर होना चाहिए singular, option number one. Singular verb will be used with economics, am I right? बात हुई क्लियर? ठीक है, क्लियर? चलो अब सुनना अगला सवाल। कहता है I requested that he should be given the driving test today instead of tomorrow. Answer बताइए, बताइए, बताइए। नहीं संजना, अलग अलग दोनों नहीं आएंगे। देखो बताओ भाई क्या लग रहा है आंसर आपको?
रिक्वेस्टेड के साथ टू लगा दे, अच्छा अच्छा, शुड हैव गिवन लगा दे, अच्छा, गिव लगा दे, ठीक है। अब मेरी बात कान खोल के सुनना। स्टेटमेंट में इतना स्टेटमेंट एक्टिव होना चाहिए कि पैसिव होना चाहिए, हमको ये बता दो। स्टेटमेंट एक्टिव होना चाहिए कि पैसिव होना चाहिए? मुझे लगता है टेस्ट कोई और दे रहा है या फिर ये बंदा दे रहा है जिसकी बात हो रही है। टेस्ट तो इसको देना है ना, ये टेस्ट देगा, ये बंदा रिक्वेस्ट कर रहा है कि आज टेस्ट दे ले, आज टेस्ट दे देना चाहिए, ये रिक्वेस्ट कर रहा है, तो एक्टिव वॉइस होगी ना। यहाँ पे पैसिव का स्ट्रक्चर लगा है, यही तो गलत है। एक्टिव का स्ट्रक्चर होना चाहिए, क्या आप कर रहे हो? स्ट्रक्चर लिखा पैसिव का है जो कि गलत है, है ना। आई रिक्वेस्टेड दैट, मैंने रिक्वेस्ट किया कि उसको आज ही टेस्ट देना चाहिए, है ना। मैंने रिक्वेस्ट किया कि उसको आज ही टेस्ट देना चाहिए। He should give the driving test today, give the driving test today. देखिए ठीक है, should plus V one, modal verb plus V one आता है आपके एक्टिव में। चलें आगे, लेट्स गो। बताओ, कहता है question, the period of our life must not measured in minutes or seconds but through actions, because we do not live in time but thoughts. बताइए आंसर। मैं देख रही हूँ यहाँ पे लोग हैं साढ़े पांच सौ से ज्यादा और नंबर ऑफ लाइक्स हुए हैं सिर्फ दो सौ। ऐसा क्यों भाई? सेशन अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप सेशन को लाइक भी कर सकते हैं, पता है। हाँ जी, चलिए, ओके ओके, अब सुनना मेरी बात। The period of our life must not measured, must not measured. Must क्या है? एक मॉडल वर्ब है और मॉडल वर्ब के साथ रूल हमारा मॉडल वर्ब्स का एक ही हम यूज करते हैं। सुनिएगा, जो भी मॉडल वर्ब है, ठीक, कितने भी मॉडल वर्ब्स आपके हैं, इनके साथ हमेशा वर्ब की first form is used. Note down कर लीजिए इसको, जो लोग फर्स्ट टाइम इस रूल को सुन रहे हैं। So must is a modal verb, इसके बाद क्या लगना चाहिए? Must not measure, must not measure, verb की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, एग्जैक्टली। चलो आगे देखो। Rule says this, ambition, ambition compel human beings to practice day in and day out to see their ambitions fulfilled. बताइए जरा। हम्म, जल्दी से। कंपेल्स होना चाहिए। अच्छा, एम्बिशन, एम्बिशन ये क्या है बताओ भाई? एम्बिशन सिंगुलर है। Ambition is a singular noun, basically it's an abstract noun, है ना, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पे क्या लगना चाहिए? इसलिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब लगनी चाहिए। So it should be compels. क्या हो जाएगा? Compels. Ambition compels human being to practice day in and day out to see ambitious full, ambitions fulfilled. ये बेसिक सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट आपका था, राइट right, ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो जरा। कहता है सवाल, some people gets ideas while taking bath और when they walk up during night. बताइए। गेट, अच्छा पीपल लिखा हुआ है, isn't it basic subject verb agreement? People क्या है? पीपल तो प्लूरल नाउन है, और अगर ये प्लूरल नाउन है तो ये वर्ब भी तो प्लूरल होनी चाहिए, इट शुड बी गेट। किसी भी, आप इस बात को सुन लेना यार, बहुत भयानक कंफ्यूजन इस चीज में होती है नाउन और वर्ब में, लोगों को समझ में ही नहीं आता कहाँ सिंगुलर है कहाँ प्लूरल है। नाउन में अगर एस जोड़ दिया जाता है तो नाउन अक्सर प्लूरल हो जाते हैं, ठीक है। वर्ब में अगर एस जोड़ दिया जाता है तो वर्ब सिंगुलर हो जाता है, याद रखना, ठीक है। तो गेट्स यहां पर वर्ब है जो कि सिंगुलर है, तो होना चाहिए गेट। बात समझ में आई सबको? ठीक है, चलिए अगला देख लीजिए। तो सवाल कहता है the pollution level is very high in our city and becomes a health hazard. बताइए बेटा संजना, अनकाउंटेबल के साथ कौन सा आप वर्ब लगाते हो, आप हमको ये बताओगे? अनकाउंटेबल नाउन के साथ क्या प्लूरल वर्ब लगता है? ऐसा आपको किसी ने पढ़ाया है क्या? हमने तो नहीं पढ़ाया है, किसने पढ़ाया है बताइए भाई। चलिए देखा आपने? चलिए, okay. So the pollution level is very high in our city and becomes a health hazard. कोई फैक्ट थोड़ी ना है becomes a health hazard. Health hazard बन चुका है, एक हेल्थ हैजार्ड बन चुका है, तो has become a health hazard हो जाएगा। ठीक है, pollution level is very high in our city and has become, has become a health hazard. ठीक है, डन, लेट्स गो। अगला सवाल है आपके सामने, आंसर बताओ। क्वेश्चन कहता है why does the lapse rate affect the tendency of air to rise? जल्दी जल्दी से बताइए। ओके, तो सबसे इजी सा रूल और सबसे ज्यादा कंफ्यूज करने वाला रूल, हम भी बड़े कंफ्यूज होते थे पहले, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब हम इंग्लिश पढ़ते थे बड़े कंफ्यूज होते थे हम। ठीक है, इन दोनों में भाई इन्होंने मुझको बहुत कंफ्यूज किया है। आधे टाइम तक तो हमको समझ में ही नहीं आया कि लोचा क्या है। जब हम ये लगाते हैं तो गलत हो जाता है, जब ये लगाते हैं तो गलत हो जाता है। तो बस इसका लोचा इतना सा है कि कहीं पर नाउन की रिक्वायरमेंट हो तो आप ये लगाओ, इसका मतलब होता है प्रभाव, ठीक, और वर्ब की रिक्वायरमेंट हो तो ये लगा दो, इसका मतलब होता है प्रभावित। ठीक है, किसी चीज को प्रभावित ये करता है, ये प्रभाव होता है। तो आंसर क्या हो गया? Why does the lapse rate affect, verb चाहिए ना, प्रभावित करता है लैप्स रेट किसको? Tendency of air to rise को। गॉट इट? ठीक, चलें आगे। आगे का सवाल देखिए जरा, क्वेश्चन क्या कह रहा है बताओ, बताइए भाई। हम्म, very good, very good, statement भी अच्छे हैं, बाकी लोग बताइए जरा। चलिए आ जाइए। So the thorax is the upper part of your body from the neck down to the bottom of the ribs and diaphragm. क्या होना चाहिए? मेरी साइंस वाली टीचर याद आ गई क्लास टेंथ की, वो she, she used to pronounce, बड़ा अजीब सा प्रोनाउंस करती थी, डायफ्राम, डायफ्राम, पता नहीं मैं प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगी उनके जैसे। आंसर बताइए क्या हो जाएगा? डायफ्राम। बेसिकली जब आपके बॉडी पार्ट्स होते हैं ना, बॉडी पार्ट्स क्योंकि यूनिक हैं, एक एक हैं, तो उनके पहले हम द लगाते हैं, the heart, the, the liver, the stomach, the ribs, the diaphragm. है, क्या लगाएंगे? The diaphragm. ठीक है, रूल नोट कर लीजिए। बॉडी पार्ट, बॉडी ऑर्गन्स है ना, बॉडी ऑर्गन्स के पहले डेफिनेट आर्टिकल द। आर्टिकल्स की ये जो पॉइंट है ना यार, ये मैक्सिमम लोग भूलते ही भूलते हैं। सबसे कम गलतियां जो ढूंढी जा सकी हैं आज तक इतिहास में, अब तक english grammar में, वो आर्टिकल्स की रही हैं टिल डेट। ठीक है, चलें आगे, लेट्स गो। क्वेश्चन अगला आ चुका है, बताइएगा। देखिए भाई, the practical uses of astrology have seldom been seriously studied outside India. बताओ भाई, देखें जरा, आंसर देते चलिए हमको सारे लोग। और सेशन को अब तक लाइक नहीं किया है क्या? नहीं, मेरी कोई ऑफलाइन कोचिंग नहीं होती गाइस, ऑनलाइन कोचिंग ही है मेरी। testbook का कोई ऑफलाइन ऑफिस लखनऊ में मुझे नहीं लगता कि है, नोप। चलिए अब देखिए जरा, तभी तो आपने देखा है कि शूट्स वगैरह के लिए मैं मुंबई जाती हूँ, लखनऊ में होता तो कहाँ मैं मुंबई जाती, है ना। चलिए आ जाइए। So the practical use of astrology, the practical uses of astrology have seldom been, uses के लिए हैव लगा है, सेल्डम में कहीं कोई नेगेटिव नहीं लगा है, पूरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, नो एरर, कोई गलती इसमें है ही नहीं। ठीक है, no error is the right answer. ठीक, चलें आगे, लेट्स गो। देखिए जरा, Our tractors will have both the national flag but that of our unions. हाँ बताओ, समझ में स्टेटमेंट आ रहा है कि नहीं? स्टेटमेंट का मतलब है कि हमारे जो ट्रैक्टर्स होंगे उस पे हमारा देश का झंडा भी होगा और हमारे संघ, हमारे यूनियन का झंडा भी होगा। तो यहाँ पे बट लगाने की क्या जरूरत है भाई? बट का तो मतलब होता है लेकिन, है ना। बंदा कह रहा है, क्या कह रहा है बंदा?
यहाँ पे बंदा कह रहा है कि झंडा यूनियन का भी होगा और झंडा किसका होगा, नेशनल फ्लैग भी होगा, दोनों होंगे ना तो क्या लगना चाहिए, एंड लगना चाहिए, इट शुड बी एंड। कोई डाउट किसी को बताइए जरा, कोई डाउट, परेशानी, दिक्कत? ठीक, चले आगे, लेट्स गो। अगला सवाल देखिए, Trump and Bannon have has an up and down relationship. गलती एकदम आंखों में चुभ रही है, ऐसी गलती है इसमें, बताइए। हम्म, आप लोग को पता है कि हैव के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है? हैव के बाद हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है, ठीक है, वी थ्री लगता है। क्या ये वी थ्री है? इज इट वी थ्री? बताओ, इज इट वी थ्री? नहीं ना, थर्ड फॉर्म होता है हैड, थर्ड फॉर्म होता है हैड। देखिए, Trump and Bannon have had, Trump and Bannon have had an up and down, have had an up and down relationship since the flamboyant advisor left the White House in 2017. कोई डाउट किसी को इसमें है तो हमको बताओ, बताइए बताइए। डन, ठीक, चले। अरे बस करो यार, आईफोन है कि नहीं सेशन के एंड में बताएंगे, ठीक है। चलो अगला सवाल देखिए और आंसर बताइए। The news of India winning the series was a great shock for the Australian captain but he bore for bravely. Answer बताइए। मेरी जितनी क्लासेस चल रही हैं, अगर आप क्लासेस ले लो दो तीन भी, लेकिन सुबह वोकैबुलरी वाली और एक grammar वाली लेना बहुत जरूरी है, तो पटवारी आसानी से निकल जाएगा, चुटकियों में निकल जाएगा, ठीक है। बताओ भाई, हम्म, सब लोग बताइए। The news of India winning the series was a great shock for the Australian captain, but he bore for bravely. Statement का मतलब समझ में आया? इंडिया का सीरीज जीतना ऑस्ट्रेलियन कैप्टन के लिए बड़ा सदमे वाली चीज थी, बट उसने इस चीज को कंट्रोल किया, बहुत हिम्मत से कवर अप कर लिया, मीडिया के सामने बहुत अच्छे से कवर अप किया, उसने ढका। हमारे पास एक फेयर, फेयरवेल कह रहे हैं, एक फ्रेजल वर्ब होता है बियर अप। बियर अप का मतलब होता है फीलिंग्स को, इमोशंस को छुपा लेना, ठीक है, हाइड इमोशंस और फीलिंग्स, इमोशंस, ठीक, बियर अप। और बियर अप का पास्ट टेंस हो गया बोर अप, ठीक है। The right answer is bore up, bore up bravely. देखो Bore up bravely. ठीक है बॉस, समझ में आया? डन। फ्रेजल वर्ब नोट कर लीजिए क्योंकि फ्रेजल वर्ब के क्वेश्चन आते हैं बॉस। अब जितने फ्रेजल वर्ब समझ लीजिए आपसे पूछे जाए आपका उतने रूल्स हो गए, लेकिन रूल्स नहीं, जहां जहां जो इंपॉर्टेंट फ्रेजल वर्ब है वो मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों को आ जाए, वो मैं आप लोगों के लिए इंक्लूड कर दूं इसमें। ये बात समझ में आई सबको? ठीक है, चलिए अगला सवाल सुनिएगा। बताइए, our self image is based on what others make us believe, what are we. हमारी जो सेल्फ इमेज होती है ना, अक्सर पता है किस पे डिपेंड करती है? अक्सर डिपेंड करती है कि लोग, लोग हमें क्या दिखाते हैं कि हम कैसे हैं। मतलब डेफिनेटली ह्यूमन बिहेवियर ऐसा ही होता है, है ना? आंसर बताइए। वर भी होना चाहिए, अच्छा। आर होना चाहिए, अच्छा। हमको एक बात बताना, ये पूरा स्टेटमेंट क्या इंट्रोगेटिव स्टेटमेंट है? Just tell me one thing, is the whole statement an interrogative statement? बताओ, क्या ये एक इंट्रोगेटिव स्टेटमेंट है? बता दीजिए हमको फटाफट से सब लोग, क्या ये एक इंट्रोगेटिव स्टेटमेंट है? And the answer is no. Interrogative statement का मतलब जहां पे सवाल पूछा जा रहा है, जिस क्वेश्चन के एंड में क्वेश्चन मार्क आया है। क्या इस क्वेश्चन के एंड में क्वेश्चन मार्क देख पा रहे हो? आंसर दिया करो, हम जब कुछ पूछ रहे हैं यार, हमको लगता है फिर हम कैमरे के सामने ही बस खड़े हैं। कैसे मेरे अंदर यहाँ पे आपको पढ़ाने का इंटरेस्ट जागेगा जब तक आपकी तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आएगा? कैसे जागेगा? एक खाली रूम में हम कैमरे के खड़े सामने खड़े होकर बड़बड़ कर रहे हैं, कहते तो है कैसे मेरे अंदर मोटिवेशन आएगा जब तक आपकी तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आता? तो हम कुछ पूछे तो उसको बताया करो, ठीक है? नहीं है इंट्रोगेटिव स्टेटमेंट, और इसलिए यहाँ पे इन्वर्जन क्यों लगा रहे हो? इन्वर्जन सिर्फ उस सिर्फ उस स्टेटमेंट में लगता है जो इंट्रोगेटिव होता है या जिसके स्टार्टिंग में कहीं पर एडवर्ब लग जाए। शुरुआत अगर स्टार्टिंग में एडवर्ब से होती है तो उसके बाद इन्वर्जन लगता है। अगर आपका इंट्रोगेटिव हो, सवाल वाला स्टेटमेंट हो तो लगता है, नहीं लगेगा इन्वर्जन। आपको लगाना पड़ेगा what we are, what we are, that's it. बताइए समझ में आया? What we are. चले आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो भाई, अगला सवाल है आपके सामने। Writers and media personnel sell their selves best by the impression given in their verbal expression. बताइए बताइए, ये पूरा अंडरलाइन है।
हैव के साथ हैड इसलिए हुआ क्योंकि हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगता है और हैड का मतलब किसी चीज को हासिल पाने वाला पोजेशन था, वहां पे मेन वर्ब की तरह हैड आ रहा था। ठीक है, चलिए बताइए। देमसेल्व्स, देमसेल्व्स बोल रहे हैं लोग। अब लोगों को लगा कि यार देयर सेल्फ जैसा तो कुछ होता नहीं है, लेकिन हाँ देमसेल्व्स जैसा तो हमने सुना है। तो मतलब कुछ नहीं पढ़ा इन लोगों ने। इन लोगों ने क्या किया, अपनी आंखें बंद कर ली, इन्होंने ये नहीं पढ़ा, इन्होंने ये नहीं पढ़ा, सिर्फ इनको लगा कि यार देयर सेल्फ कुछ नहीं होता है, देमसेल्व्स होता है, हम देमसेल्व्स लगा देते हैं। यही किया ना आप लोगों ने, यही किया ना। मतलब कहीं पर कुछ भी, कोई भी प्रोनाउन कहीं पे लगा दो कि ये नहीं होता है, ये होता है, हम ये वाला प्रोनाउन लगा देंगे। देयर सेल्स तो नहीं होता है, इतना तो चलो कंफर्म है। एरर तो ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर इंप्रूवमेंट आता तो क्या करते? यहाँ पे आपको रिफ्लेक्स नहीं लगाना है, यहाँ पे आपको सिंपल कौन सा लगाना है, क्या लगाना है आपको? पॉजिटिव एडजेक्टिव लगाना है ना यार। देयर बेस्ट, दे गिव बोलते ना, they give their best, they sell their best, क्या हो जाएगा? दे सेल देयर बेस्ट, अपनी तरफ से अपना बेस्ट उन्होंने सेल किया। बताओ भाई समझ में आया कि नहीं, और क्वेश्चन अच्छा था कि नहीं, हमको ये बताइए। हम्म, मजेदार क्वेश्चन था, मजा आया? ठीक, चलें आगे, let's go. The next question is up. Answer बताइए जरा। सवाल कहता है Nora hardly never misses an opportunity to play in the tennis tournaments. Answer बताओ। कोई बात नहीं सेवी यार, मजाक तो सबका उड़ता ही उड़ता है किसी ना चीज को लेकर। हम अभी बताने लग जाएंगे हमारे कितने स्कूल में मजाक उड़ता था तो क्या ही बताएं, हमें तो फर्क ही नहीं पड़ता। अभी भी मजाक उड़ाते हैं मेरे फ्रेंड्स मेरा, कोई नाक का उड़ा रहा है, कोई कान का उड़ा रहा है, कोई बाल का उड़ा रहा है, क्या फर्क पड़ता है, उड़ाने दो, हमको पता है हम बेस्ट हैं, दैट इज इट। ठीक, चलिए आंसर बताइए इसका। हमको पता है हम बेस्ट हैं, बस जहां हम जाते हैं हमारी नाक पहले पहुंच जाती है, हम बाद में पहुंचते हैं, बस इतनी खराबी है, बाकी तो हम बहुत अच्छे हैं। चलिए आंसर बताइए। किसी स्टेटमेंट में हार्डली भी लगा है और नेवर भी लगा है, हार्डली भी लगा है, नेवर भी लगा है। सबसे बड़ी गलती तो यही हो गई क्योंकि किसी स्टेटमेंट में डबल नेगेटिव अलाउड नहीं होता है। Double negative is never allowed in a statement. बस हार्डली हमारा एक नेगेटिव एडवर्ब है, इट्स अ नेगेटिव एडवर्ब, तो यहाँ पे दोबारा नेवर नहीं आएगा, दैट इज इट।
समझ में आया ये चीज? बस नेवर हटा दो, काम बन गया, ठीक। So Nora hardly misses an opportunity to play in the tennis tournament, ठीक, बस दैट्स इट, क्लियर। चलो अगला देखिए जरा, कहता है a long training sessions, the long training sessions exhausted her and she became so tired as her songs lost their originality. Answer बताइए, देखो जरा। अरे नाक लंबी है तो क्या, चश्मा तो टिक जाता है हमारा यहाँ तक, कोई टिका पाएगा इतनी दूर अपने आंखों से चश्मा? हम टिका लेते हैं, देखो टैलेंट है, है ना। चलिए बताइए आंसर। ओके ओके, दैट होना चाहिए। <laughs> देखो जरा, the long training sessions exhausted her and she became so tired. So का पेयर दैट से बनता है। So tired that her songs lost their originality. वो इतना थक गई कि उसने, उसके गानों ने अपनी जो असलियत, जो ओरिजिनलिटी होती है वही खो दी। वो इतना थक गई बेचारी, ठीक है। चलो, सो that का पेयर होता है, याद रहेगा, ठीक है। कुछ कंजंक्शंस हमेशा पेयर में आते हैं। बताइए, देखें जरा कौन देता है इसके आंसर, लेट्स सी। हम्म, देखें जरा, If we will not be aware of our own abilities, those who are crafty and always being, ये आपका टाइप वन कंडीशनल है। सबसे पहली चीज, इफ लिखा हुआ है, जहां भी इफ लिखे समझ लो कंडीशनल है। अरे भाई तुमको क्या हो गया, जहां भी इफ लिखा है मतलब वो कंडीशनल है। और अगर स्टेटमेंट आपका कंडीशनल है, अगर स्टेटमेंट आपका कंडीशनल है तो फिर टाइप पहचानो उसका, दिस इज टाइप वन कंडीशनल, ठीक है। तो आपका जो कंडीशनल क्लॉज है उसमें लगेगा सिंपल प्रेजेंट टेंस, ठीक है, और जो आपका मेन क्लॉज है वहां पे लगेगा सिंपल फ्यूचर टेंस, एग्जैक्टली, ठीक है। देखो, if we are not aware, if we are not aware, अगर हम अपनी खुद की रियल कैपेबिलिटीज, एबिलिटीज से अवेयर, अवगत नहीं होंगे, तो वो चालाक लोग, वो षड्यंत्रकारी लोग, वाह क्या हिंदी बोली, वो षड्यंत्रकारी लोग हमारे खिलाफ हमेशा षड्यंत्र करते रहेंगे, ठीक है। समझ में आया?
डन। कहीं भी कंडीशनल दिखे कंडीशनल पहचान लो, उसका स्ट्रक्चर पता होना चाहिए और हाँ जी done, very good, clear. Don't aware क्यों होगा? If you are not aware, if you are not aware, ठीक है। डोंट वर्ब थोड़ी ना है अवेयर, यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हो रहा है अवेयर, इसीलिए अवेयर आर होगा सिल्वर स्पार्कल। बात समझ में आई? अवेयर एडजेक्टिव है यहाँ पे, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए जरा, being a rainy day I did not go to the party. ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बीइंग अ रेनी डे, बताइए बताइए सब लोग इसका answer. I did not go to the party. हम्म, कौन देता है answer? Being a rainy day I did not go to the party. देखा, आ जाओ। Being a rainy day I did not go to the party. मैं रेनी डे था इसलिए मैं पार्टी में नहीं गया। कोई सेंस है इस बात का? मैं रेनी डे था इसलिए मैं पार्टी में नहीं गया। क्या मैं रेनी डे हो सकता हूँ? नहीं ना। Exactly, it being a rainy day, it being a rainy day होना चाहिए, ठीक। So it being a rainy day I did not go to the party. Option number one is the right answer. ठीक है, चले आगे। एग्जैक्टली, डन। चलो अगला देखो जरा सवाल। कहता है question, we will have to dispose the mice in the attic. बताइए बताइए आंसर बताइए। ओके ओके, डिस्पोज ऑफ। चलो बेसिकली, हाँ जी, बेसिकली हम एक फ्रेजल वर्ब यूज करते हैं, डिस्पोज के साथ ऑफ ही लगाते हैं हमेशा। डिस्पोज ऑफ समथिंग का मतलब होता है किसी चीज से छुटकारा पाना, to get rid of something, to remove something, to throw something, to get rid of something, that is dispose of. ठीक है, so we will have to dispose of the mice, we will have to dispose of the mice in the attic, option number one. ये बात समझ में आई सबको? ठीक है, चलिए अगला देखिए जरा। तो क्वेश्चन कहता है I lose my pen, please help me find it. I lose my pen, please help me find it. Hmm, बताइए।
Lose my pen, seriously lose singular verb तो पहली बात होता नहीं है। मैंने अपना पेन खो दिया है, प्लीज मेरी मदद करो उसको ढूँढने में। पेन खो दिया है, बंदे का पेन खो चुका है, एक्शन इज कंप्लीटेड, पेन खो चुका है तो लॉस्ट, और अभी भी खोया हुआ है तो हैव लॉस्ट। ठीक है, तो कोई एक्शन स्टार्टेड इन पास्ट, पहचानना टेंस सीखो, started in past, still in continuation, still in continuation, इसको नोट जरूर कर लेना। Started in past, still in continuation, कोई चीज पास्ट में शुरू हुई थी लेकिन अभी भी एग्जिस्ट कर रही है, जारी है, तो यहाँ पे हम हमेशा लगाते हैं क्या, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, पता ही present perfect, present perfect tense, देख लीजिए। ठीक है, चलें आगे, लेट्स गो। यार अब तक 500 लाइक्स तो हो जाने चाहिए थे यार, ये क्यों इतने डल क्यों हो आज आप लोग, क्या बात है भाई। चलिए नेक्स्ट देखो जरा। They are not beware of all the facts, they are not beware of all the facts. देखो और बताओ जरा, they are not beware of all the facts, answer दीजिए। They are not beware of all the facts, क्या होना चाहिए इसका आंसर बताइए जरा। उनको सारे फैक्ट्स की आइडिया नहीं था, वो सारे फैक्ट्स से क्या नहीं थे, वो अवेयर नहीं थे, अवगत नहीं थे। बीवेयर का मतलब होता है सावधान। आप जब किसी को सावधान होने के लिए कहते हो तो आप उसको बीवेयर कहते हो, है ना। बीवेयर बोले तो सावधान हो जाओ। यहाँ पे क्या होना चाहिए, वो अवेयर नहीं थे सारे फैक्ट से, वो सारे फैक्ट से अवेयर नहीं थे। So they were not, they are not aware of, aware के साथ ऑफ लगता है, फिक्स प्रेपोजिशन है, है ना। Aware of something, case of fixed preposition, aware of something, done. चले आगे, नेक्स्ट देखिए जरा। कहता है सवाल आपसे, he found the gold coin as he cleans the floor, he found the gold coin as he cleans the floor. बताओ, एक सेकेंड, मतलब समझ में आ गया तो सब क्लियर हो गया आपका, मतलब समझ में आना चाहिए बॉस।
देखा, आ जाओ जरा। So he found the gold coin while cleaning the floor, मतलब उसको झाड़ू या फिर पोछा लगाते लगाते सफाई कर रही थी वो फ्लोर की और तभी उसको मिला एक गोल्ड कॉइन। सफाई करते हुए बंदे या बंदी को गोल्ड कॉइन मिला है। तो वाइल, जब कोई चीज किसी चीज के दौरान होती है, वाइल क्लीनिंग है ना, उसको सफाई करने के दौरान मिला सोने का सिक्का, गोल्ड कॉइन। ठीक है, बस यही आंसर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर 4। अगला देखो, I agreed to meet him at the cafeteria at 9. You can say that Amar, you can say that. चलिए, no errors. I agreed, I agreed to meet him at the cafeteria at 9 a.m. Agree के साथ नोट कर लीजिए ध्यान से, एक वर्ड है हमारे पास अग्री। ठीक है, अब आपको नोट क्या करना है, इसके साथ अग्री के साथ विद लगता है, अग्री के साथ टू लगता है, ये दोनों फिक्स प्रपोजिशन लगते हैं अग्री के साथ। अग्री के साथ विद तब लगता है जब आप किसी इंसान से अग्री हो रहे हो, और टू तब लगता है जब आप किसी चीज से अग्री हो रहे हो। उससे मिलना कोई चीज है, किसी इंसान से मिलना कोई चीज है, तो यहाँ पे agree to is absolutely right. Answer हो जाएगा option number 4, that means no improvement. ठीक है, no improvement is the right answer, कोई डाउट नहीं होगा इसमें। ठीक है, चलिए भाई आगे अगला देखिए, कहता है question, have you got good teachers when you were at school? क्या तुमको अच्छे टीचर्स मिले थे जब तुम स्कूल में थे? क्या तुमको अच्छे टीचर्स मिले थे जब तुम स्कूल में थे? बताइए जरा। डिड होना चाहिए, क्यों डिड होना चाहिए? हाँ, क्योंकि स्कूल में तो यार तुम पास्ट टेंस में थे ना, स्कूल में तुम अभी थोड़ी ना हो, स्कूल में तुम अभी नहीं हो, स्कूल में तुम पास्ट में थे।
ठीक है जी, तो क्या होना चाहिए? डिड होना चाहिए, एग्जैक्टली डिड होना चाहिए। क्या हो जाएगा? Did you, did you have good teachers, did you have good teachers when you were at school, did you have good teachers when you were at school. Option number 2 is the right answer. Done. चलिए आगे अगला सवाल देखिए। By the time I reached the station, I was exhausted, but unfortunately there was no porter at the station and I had to carry all my luggages myself. Porter बोले तो कूली। चलिए टीयर 2 के लिए I am here, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अब टीयर 1 में इतनी हमने मदद करी है तो टीयर 2 में हम ही करवाएंगे आपकी तैयारी, चिंता मत करिए, करते हैं कुछ प्रबंध। लगेजेस जैसा कुछ नहीं होता, पता है ना, है ना? लगेजेस जैसा कुछ होता ही नहीं है क्योंकि लगेजेस आपका, लगेज आपका अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है। तो लगेजेस वाले तो पहले ही हटा दीजिए। All my luggages by myself नहीं, बाय मी नहीं, my self. Subject object same है, लगेज मेरा है, उठ-, उठाने वाला भी मैं ही हूँ। सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम है तो रिफ्लेक्सिव आता है my self. सारा लगेज, सारा सामान मैंने खुद से ही उठाया, ठीक। सारा लगेज क्योंकि पॉटर नहीं था, कूली नहीं था, तो सारा सामान खुद से उठाया, ठीक है। चलो बताइए, हम्म, क्या लग रहा है आंसर? बी होना चाहिए। लिखा हुआ है हर फर्स्ट चाइल्ड। आपको पता है सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट में जब भी आपका एंड कनेक्टर होता है तो दोनों आपके सब्जेक्ट्स ऐड हो जाते हैं और लगने वाली वर्ब और लगने वाला प्रोनाउन दोनों प्लूरल यूज होते हैं, ठीक है, दोनों ही प्लूरल यूज होते हैं, absolutely fine. So Prince Harry and Meghan, Duchess of Sussex, ठीक है, uh, broke with custom yet again on Monday with the announcement of the, the birth of their first child. ठीक है, द बर्थ क्योंकि किसी स्पेसिफिक बर्थ, उनके खुद के बच्चे की बर्थ की बात हो रही है, इसलिए द बर्थ होना चाहिए। ये बात समझ में आई? मतलब इनका पेट ही नहीं दर्द हो रहा है, इतनी देर से कमेंट सेक्शन में बकवास कर रहे हैं, इतनी देर से बकवास कर रहे हैं, इनको पढ़ाई नहीं करनी है और मतलब बंदे ने 56 मिनट यहाँ पे बिता दिए। और मैंने भी इसको ब्लॉक नहीं किया स्टार्टिंग से, मैंने भी नहीं ब्लॉक किया, मैंने कहा देखते हैं कितना टाइम आज ये वेस्ट करता है ये बंदा।
लेकिन अब तो हद हो गई यार, मतलब मैं भी कम ईविल थोड़ी ना हूं। मैंने कहा तुम वेस्ट करो अपना टाइम, चलो तुम वेस्ट करो। ये वेस्ट करता गया करता गया, एक घंटा इसका वेस्ट हो गया। अब इसको आइडिया नहीं है कि इसने अपने लाइफ का क्या चीज गवा दिया है। बस यही चीज होती है। चलिए हमने हमने भी हेल्प करी, गवाओ एक घंटा, तुम बातें करो, मेरे ऊपर कमेंट करो, तुम बच्चों के ऊपर कमेंट करो, तुम यही करो, मूर्ख। चलिए अगला सवाल देखिए और आंसर बताइए। लेट्स सी, देखें भाई कौन देता है answer. Indian wrestler Vinesh Phogat was pushing out of the title race by reigning champion Mayu Mukaida of Japan at the World Championship here. Pushing out नहीं, कॉन्टिन्यूअस थोड़ी ना है, पुश्ड आउट मतलब उसके द्वारा बाहर हो गई वो, किसी ने किसी को हरा दिया, इसको हम पुश आउट कहते हैं, है ना, पुश आउट हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? Indian wrestler Vinesh Phogat was pushed out. Pushed out, push out का मतलब किसी को हरा देना, किसी को कॉन्टेस्ट से निकाल देना, निकलवा देना, दैट इज इट। ठीक है, डन। चलें आगे चलो। Walking has distinctly advantages over driving, as you see many things while walking that you often miss while driving. देखिए जरा, बताइए। चलो, walking has distinctly advantages over driving as you see many things while walking. क्या लग रहा है? Distinctly advantages का क्या सेंस बन रहा है? बहुत से फायदे हैं वॉकिंग के, फायदे एडवांटेजेस होना चाहिए। एडवांटेजेस अगर नाउन है तो उसके साथ एडजेक्टिव लगना चाहिए। So walking has distinct advantages, walking has distinct advantages, option number two is the right answer. देखो जरा, वॉकिंग के बहुत सारे फायदे हैं, बहुत सारे अलग अलग फायदे हैं, है ना। जो सीन्स आप ड्राइव करते समय मिस कर देते हो वो वॉक करते समय आप सबका फायदा उठा लेते हो, लुत्फ उठा लेते हो। ठीक है, अगला सवाल देखना। While the acceptance of man's gender role has been willingly taken up by women, the same do not always holds true for men. बताओ जल्दी से।
एज क्या है? अच्छा, एज के साथ और क्या क्या डिटेल्स दे दे, कुंडली भेज दें, चलिए कुंडली भिजवा देंगे। और बताइए बाकी लोग आंसर। हम्म, ठीक है, अब सुनना, बेसिकली एक तरीके से एक फैक्ट लिखा हुआ है, है ना। While the acceptance of man's gender role has been willingly, अगर मैन का जेंडर रोल, मतलब वुमेन हमेशा तैयार रहती हैं कि वो मैन का जेंडर रोल ले सकती हैं, अपना सकती हैं, वो बाहर काम करने को तैयार हैं, है ना, वो आ, बोलते हैं ना कि मर्दों से कंधा से कंधा मिलाने मिला के चलने को तैयार हैं। लेकिन जब सेम चीज पलट के मेन पे आती है तो बहुत कम लोग ऐसे दिखते हैं जो इस चीज को ले पाते हैं। बहुत ही कम लोग ऐसे दिखेंगे जो इस चीज़ को फॉलो कर पाएंगे कि चलिए आज हम घर पे अपनी बीवी का सारा काम करेंगे, आज हम बर्तन धोएंगे, आज हम कपड़े धोएंगे, आज हम पोछा मारेंगे, आज सब हम करेंगे, आज उसको हम बेड टी देंगे। बहुत ही कम लोग ऐसा कर पाते हैं क्योंकि मर्द इसको अपनी शान के खिलाफ समझते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है कि सेम ऐसा नहीं हो पाता, वुमेन कर लेती हैं लेकिन मर्द ऐसा नहीं कर पाते हैं। ठीक है, it's a fact. Fact लिखा है तो सिंपल प्रेजेंट टेंस होगा, सिंपल प्रेजेंट टेंस होगा। The same does not always hold true. Does के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, होल्ड्स नहीं आएगा। Option number one is the right answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर वन डन। अब एक बार जितने लोग बाद में आए हैं और सेशन समझ में आ रहा है तो सारे लोग एक बार लाइक करके आइए, ठीक है, सेशन को जल्दी से। अच्छा लग रहा है तो कर दीजिएगा, ठीक। फिर आंसर बताइए अगले सवाल का। Let's see, the ministry has recently issued suspending circular for the grant of fresh licenses to transport operations. देखिए जरा, हम्म, क्लास की टाइमिंग दस बजे है, हर दिन आपकी क्लास दस बजे होती है, हफ्ते के सातों दिन, ठीक है। बताओ, मिनिस्ट्री सस्पेंडेड इट्स सर्कुलर क्या होता है? सर्कुलर को इशू करती है, सस्पेंड थोड़ी ना करती है। Have had recently issued, had की यहाँ पे जरूरत ही नहीं है, has recently issued a circular suspending the grant of, है ना, fresh licenses to transport operation, option number one. ठीक है, कोई डाउट तो नहीं इसमें किसी को? चलिए एक सवाल और करते हैं फटाफट से। क्वेश्चन कहता है preliminary investigation revealed that the woman had committed suicide being depressed of her failed attempt to enter the country. बताइए, देखें जरा, कौन देता है इसका आंसर? Let's see. हम्म, देखा, आ जाइए। अब यहाँ पर बीइंग डिप्रेस्ड ऑन का तो यार कोई सेंस बन नहीं रहा है, ठीक है। कुछ लोग कह रहे हैं नो एरर, हमको मतलब समझा दो यार। Being depressed of her fail attempt का हमको मतलब बता दो, हमें मतलब समझ में ही नहीं आ रहा यार, इतनी अंग्रेजी हमको आती ही नहीं है, हमको नहीं समझ में आ रहा है इसका मतलब। ये जिसने नो एरर बोला है हम उनसे पूछ रहे हैं क्या है इसका मतलब, ठीक है। अब सुनना मेरी बात। Preliminary investigation revealed that the woman had committed suicide. Reason दिया जा रहा है, रीजन के लिए ऑन अकाउंट ऑफ लगाया जा सकता है। On account of her failed attempt to enter the country. Option number 3 is the right answer. क्या ये बात आपको समझ में आई? On account of, on account of का मतलब होता है because of, रीजन दिया जा रहा है। क्लियर हो गया सबको? ठीक, वेरी गुड। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको दूंगी असाइनमेंट, ठीक है, और इसका आंसर आप लोग मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में कि क्या है, ठीक है। आज गाइस मैंने थोड़ा सा प्रैक्टिस सॉर्ट ऑफ इसलिए रख लिया था क्योंकि आज I was थोड़ा सा टायर्ड, है ना। कल से वापस से एक एक रूल्स को लिखा लिखा के आपकी क्लास होगी। आज थोड़ा सा क्विक मैंने क्लास करी है, ठीक है, थोड़ा सा practice type, sentence improvement type हो गई है आज, ठीक है। कल आपकी वही बैक टू ट्रैक जैसे कल हुई थी, एक एक रूल प्रॉपरली आपको लिखवा के क्लास होगी। डन, ठीक है। चलिए, जितने लोग सेशन को देख रहे हैं एक बार लाइक कर देंगे अगर नहीं किया है तो, और सेशन अच्छा लगा है तो, नॉट कंपलसरी कि लाइक करना ही है, सेशन अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, it feels good, really feels good, ठीक है। बाकी पीडीएफ के लिए और पहली बार क्लास ले रहे हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम ग्रुप को if you want to connect with me. मुझसे कनेक्ट होना है, मुझसे इंटरेक्ट करना है या फिर मुझसे डाउट पूछनी है, आपस में डाउट डिस्कशन करना है, क्लास के नोटिफिकेशन चाहिए, पीडीएफ चाहिए, सब इस पे मिलेगा। सर्च कर लीजिएगा, it has some 68,000 plus subscribers, join कर लीजिएगा।
ठीक है। बाकी CHSL की आपकी सुपर कोचिंग, यस CHSL की सुपर कोचिंग जो कि एक अनबिलीवेबल प्राइस पे आपको मिल रही है, कंप्लीट बैच जिसमें आपकी लाइव क्लासेस हैं, आपके नोट्स हैं, आपके मॉक टेस्ट हैं, 299 का मिल रहा है। और अगर आप कोड यूज करते हो अनन्या, ये है वो कोड, ये मेरा नाम है और यही कूपन कोड है अनन्या। अगर आपने ये यूज कर लिया है तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ 269 का मिलेगा। कभी मिला है इतना सस्ता बैच? पहली बार हो रहा है ऐसा कि इतना सस्ता आपको कोई बैच दिया जा रहा है। ढाई हजार का बैच 269 में सिर्फ कुछ दिनों के लिए, क्योंकि सीट्स यहाँ पे फुल हो रही हैं। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा आप लोगों को। कैसे मिलेगा मैं आपको बता देती हूँ। मेरी वीडियो खोलना यूट्यूब की, ठीक है, यूट्यूब पे मेरी अभी जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो को आ जाइए, उसी के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिलेगा आपको। ठीक है, बस उसी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना है। ठीक, नीचे आओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलिए, um, देखें CHSL सुपर कोचिंग पहला ही लिंक है, SSC CHSL सुपर कोचिंग का पहला ही लिंक है डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करिए। ठीक, क्लिक करोगे आप सुपर कोचिंग पे सीधे लैंड करोगे। अब यहाँ पे आपको 2200 का डिस्काउंट दे दिया गया है और 299 की कोचिंग मिल रही है। ठीक, अप्लाई कूपन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको कोड डालना है अनन्या, मेरा नाम कैपिटल लेटर्स में A N A N Y A। अब मेरे स्टूडेंट हो तो यार बेनिफिट तो मिलेगा, अनन्या डाल के अप्लाई कर दीजिए। ठीक, 269 हो जाएगा। 269 का बाय कर लीजिए, फोन नंबर डाल के लॉगिन करना, पेमेंट मेथड चूज करना एंड बैच आपका। ठीक है, बैच ले लो। और क्योंकि टाइम कम है यार, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, इसलिए टाइम वेस्ट करना आप बिल्कुल भी इस टाइम, मतलब बिल्कुल भी आप बोलते ना अफोर्ड नहीं कर रहे हो टाइम वेस्ट। ठीक है, चलिए आपसे मिलते हैं कल सुबह 9 बजे वाली क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day guys, good night, bye bye. अच्छा एक चीज और, सुबह 9 बजे वाली क्लास बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि सारे के सारे जो वोकैबुलरी है ना आपको एग्जामिनेशन में वहीं से मिलेगी। 9 बजे for vocabulary, it's a mandatory session to attend. ठीक है, so take care guys, bye bye and good night, thank you.